हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से। मैं हूं the biker dude और कैसे हैं आप सब? I hope कि सब मस्त हैं। और आज अपन लेके आए हैं, आज रिव्यू कर रहे हैं हम लोग Hero Passion Pro 100 million edition को। जी हाँ दोस्तों, ये Passion Pro है, रेगुलर वाली आती है, लेकिन उसमें थोड़ा अपडेट है, एक 100 Million Edition का वो है ये। सबसे पहले कलर्स की बात करते हैं तो रेगुलर में है आपको पांच कलर्स देखने को मिलते हैं, moon yellow, heavy grey, metallic sports red, techno blue, glaze black और एक कलर ये अलग से है, 100 Million Edition है ये वाला, तो इसकी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले यहाँ पे आपको एक्सेंस विद प्रोग्राम्ड एफआई देखने को मिलता है और आई थ्री एस टेक्नोलॉजी के साथ ये बाइक आती है। जैसे कि आई थ्री एस टेक्नोलॉजी है वो आपका पेट्रोल बचाती है, आपको अच्छी परफॉर्मेंस देती है एंड इंस्टेंट पिकअप देखने को मिलता है यहाँ पे आपको। Engine cut off at fall, गिर जब गिरती है बाइक तो इंजन कट ऑफ हो जाता है। हाई एल्टीट्यूड राइडिंग देखने को मिलती है, ऑल वेदर इजी स्टार्ट देखने को मिलता है। तो ये सब इसमें फीचर्स देखने को मिलते हैं। और जो इंजन है यहाँ पे वो आपको एयर कूल्ड 4 स्ट्रोक और 113.2 सीसी का देखने को मिलता है। वहीं यहाँ जो मैक्सिमम पावर है 6.73 किलोवाट एट 7500 RPM and जो मैक्सिमम टॉर्क है 9.89 एनएम देखने को मिलती है और ये डायमंड फ्रेम के साथ आती है। तो भैया आगे बढ़ने से पहले यार चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, भाई को सपोर्ट करो। और काफ़ी सारे रिव्यूज़ मैंने स्कूटी के और बाइक्स के डाले हुए हैं, आप जाके चैनल पे चेकआउट कर सकते हैं और Instagram पे अगर आप हैं तो वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। ये आप इसका फ्रंट व्यू देखेंगे तो सामने से कुछ बाइक ऐसी दिखती है एंड ठीक है लुक यहाँ से, एंड साइड में देखेंगे जो इसके पैनल्स है उस पर रेड कलर किया हुआ है, तो बढ़िया लगता है देखने में। वहीं यहाँ आपको जो हेडलैम्प मिलता है वो हेलोजन देखने को मिलता है और विद डी आर एल्स आते हैं। हेडलैम्प एलईडी नहीं है, हेलोजन है, विद डी आर एल्स आती है ये बाइक। एंड पीछे साइड से देखेंगे ब्लैक ब्लैक कलर में कुछ यहाँ पे डिज़ाइन सा बना हुआ है। एंड ऊपर आप एच हीरो की बैजिंग देखेंगे एंड ऊपर एक आपको उसी में यहीं वाइज़र भी देखने को मिलता है जो कि ब्लैक कलर का है। और यहाँ आपको एलॉय व्हील्स देखने को मिलते हैं, ये ग्रिप थी फ्रंट टायर की, डिस्क ब्रेक के साथ ये बाइक आती है। एंड ट्यूबलेस टायर देखने को मिलते हैं, एम आर एफ ब्रांड्स के टायर यहाँ आपको मिलते हैं। जो फ्रंट टायर है उसके साइज़ की बात करें तो 80 118 एंड रियर टायर भी सेम साइज़ का है। फ्रंट में जो ब्रेक देखने को मिलती है डिस्क ब्रेक है 240 एम एम की एंड जो फ्रंट में सस्पेंशन है कन्वेंशनल फोर्क डाया 30 एम एम का है। जो ब्रेक्स यहाँ देखने को मिलती है वो इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम टेक्नोलॉजी के साथ आती है, मतलब साथ में काम करती है। और यहाँ आप देखेंगे एक हॉर्न यूनिट आपको देखने को मिलती है एंड लेग गार्ड है। इंजन पे हीरो की आप देखेंगे ब्रांडिंग यहाँ पे है एंड यहाँ आपको देखने को मिलता है इंजन जो कि एयर कूल्ड 4 स्ट्रोक है 113.2 सीसी का एंड लेग गार्ड भी है। यहाँ पे आप प्रोग्राम्ड एफआई की बैजिंग देखेंगे इंजन के ऊपर ही। एंड आई थ्री एस की भी बैजिंग देखने को मिलती है यहाँ पे, क्योंकि आई थ्री एस के साथ आती है, प्रोग्राम्ड एफ आई है। यहाँ पे आप इसका गियर बॉक्स देखेंगे और यहाँ फोर स्पीड कांस्टेंट मैश, चार गियर्स इस बाइक में लगते हैं। एंड ये जो इसका पिलियन फुट रेस्ट है उसका ये देखेंगे क्वालिटी ग्रिप काफ़ी बढ़िया है, रबड़ यूज़ किया गया है। लेडीज़ फुट रेस्ट एंड सारी गाड़ी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, लगा हुआ आता है। ये आप इसकी टेल लाइट देखेंगे दोस्तों और ऊपर से देखेंगे ट्रांसपेरेंट सा लगता है, ऊपर हीरो की बैजिंग भी है टेल लाइट के ऊपर, साइड में विंकर्स है, नीचे नंबर प्लेट के लिए जगह दी गई है। एंड सिग्नेचर टेल लैंप यहाँ देखने को मिलता है आपको, जो कि हेलोजन है। यहाँ आप इसके रियर टायर की ग्रिप देखेंगे और जैसे कि मैंने बताया था एम आर एफ ब्रांड के टायर्स आते हैं, एलॉय व्हील्स हैं एंड टायर का जो साइज़ है रियर एंड फ्रंट में दोनों सेम है। अभी दोबारा आपको बताता हूँ, एट्टी हंड्रेड एटीन इंच का टायर है और फ्रंट में तो डिस्क ब्रेक है, बट जो रियर में ब्रेक्स है एक सौ तीस एम एम की ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलती है। वहीं जो सस्पेंशन है पीछे ट्विन शॉक्स देखने को मिलता है और आई बी एस, आई बी एस के साथ इसकी ब्रेक्स आती है, इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम के साथ। ये इसका मफलर है और ऊपर मफलर गार्ड भी लगा हुआ है, तो ये ऐसा दिखता है और साउंड कैसा करता है वो भी मैं बाद में आपको सुनाऊंगा। इस तरफ से भी आप हीरो की बैजिंग देखेंगे इंजन पे और यहाँ आपको किक भी देखने को मिलती है इस बाइक में, तो आप किक से भी इसे स्टार्ट कर सकते हैं। और यहाँ इसकी आप सीट देखेंगे तो सिंगल सीट देखने को मिलती है एंड राइडर सीट और पिलियन सीट दोनों वाइड है काफ़ी। शेप जो आती है कुछ ऐसे आती है, देखेंगे आप। जो राइडर सीट है थोड़ा नीचे की तरफ है, ज़्यादा मतलब वैसा नहीं है कि बहुत ऊपर है पिलियन सीट, बट बढ़िया है, कंफर्टेबल है लॉन्गर राइड्स के लिए भी। एंड पीछे की तरफ सीट में आपको बैजिंग देखने को मिलती है 100 मिलियन हीरोज़ की, जो आगे फ्यूल टैंक पे भी है। और यहाँ आप देखेंगे नीचे की तरफ आपको टेक्सचर्ड थोड़ा यहाँ पे देखने को मिलता है, ऊपर प्लेन में है, नीचे थोड़ा टेक्सचर्ड है जो कि बढ़िया है। एंड पीछे की तरफ ग्रैब रेल भी देखने को मिलता है। अब बात करते हैं इसके ग्राफिक्स की या ओवरऑल कलर की या डिज़ाइन की, तो आप देखेंगे जो फ्यूल टैंक है उस पर ही मेन ग्राफिक्स हैं। यहाँ पे Passion Pro की यहाँ पे बैजिंग देखने को मिलती है या ग्राफिक्स हैं। वाइट एंड रेड में ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं, या कलर भी वैसे डिज़ाइन किया गया है, तो प्रो जो लिखा हुआ है ना वो बहुत ही बढ़िया देखने में लगता है। एंड इधर आई थ्री एस की आपको बैजिंग देखने को मिलती है यहाँ पे, और फ्यूल यहाँ पे एफ आई की है, प्रोग्राम्ड एफ आई की। और पीछे की तरफ अगर हम जाएँ तो सीट के नीचे हीरो की बैजिंग देखने को मिलती है और वाइट कलर के स्टिकर्स वगैरह लगे हुए हैं। और पीछे भी हीरो की बैजिंग है, ग्रैब रेल जो है इसका रेड कलर में है। सेम चीज़ इस तरफ भी है। Passion Pro जो लिखा हुआ है बहुत ही बढ़िया देखने में लगता है दोस्तों। वहीं फ्यूल टैंक के ऊपर आगे की तरफ 100 मिलियन हीरोज़ और हीरो का लोगो बना हुआ है और ये थ्री डी में बैजिंग है जो बढ़िया लगता है। वहीं जो इसका फ्यूल टैंक कैपेसिटी है दोस्तों, 10 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी यहाँ देखने को मिलती है।
एंड अगर बात करें Mileage की तो जो ओनर रिपोर्टेड Mileage यहाँ बताया जा रहा है 60 किलोमीटर पर लीटर, 60 किलोमीटर पर लीटर का बताया जा रहा है। बाकी ये घट भी सकता है और बढ़ भी सकता है, डिपेंड करता है आप बाइक को कैसे राइड करते हैं या कैसे मेंटेन रखते हैं। हीरो की बैजिंग देखने को मिलती है हैंडल बार में बीच में, और हैंडल बार में अगर बात करें तो left side of handle bar में वेट मल्टीप्लेट क्लच देखने को मिलता है, पास स्विच देखने को मिलता है, high beam low beam button और इंडिकेटर बटन एंड हॉर्न का बटन एक देखने को मिलता है। वहीं जो right side of handle bar है यहाँ पे आपको सिंगल बटन देखने को मिलता है इंजन स्टार्ट करने के लिए। तो कुछ ऐसी चाबियाँ आती है अपनी Passion Pro के साथ। अब बढ़ते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ, जो कि एनालॉग और डिजिटल दोनों का मेल है। मैं ऑन करके दिखाता हूँ तो कुछ ऐसे ऑन होता है, जो स्पीड वाली सुइयाँ ऐसे घूमती है। एंड साइड में एक छोटी सी आपको डिस्प्ले भी देखने को मिलती है। तो यहाँ पे जो ऑडोमीटर है वो डिजिटल है, स्पीडोमीटर यहाँ पे एनालॉग देखने को मिलता है, बाकी ट्रिप ट्रिप मीटर वगैरह भी डिजिटल ही है। एंड इस तरफ आप देखेंगे आपको स्पीडोमीटर देखने को मिलता है, हीरो की बैजिंग है बीच में। एंड अगर डिजिटल मीटर की बात करें तो पहले मैं इधर दिखाता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे एक बटन है, ये देखिए यहाँ पे आप अपनी ट्रिप्स वगैरह चेक कर सकते हैं जैसा आप ऊपर देख रहे हैं। और इस तरफ राइट साइड में एक आई थ्री एस का बटन है जिससे आप आई थ्री एस ऑन या ऑफ़ कर सकते हैं। इस तरफ ये देखिए, ये दबाया तो आई थ्री एस ऑन हो गया और इसको दोबारा दबाएंगे तो आई थ्री एस ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे ये डिस्प्ले है। फ्यूल गॉज भी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, ट्रिप्स देखने को मिलती है। ये देखेंगे, मैं पास से दिखाता हूँ थोड़ा, तो ये सब यहाँ मिलता है। वहीं जो एनालॉग स्पीडोमीटर है उसके लेफ्ट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे न्यूट्रल है अभी गाड़ी, न्यूट्रल वगैरह इंडिकेटर्स वगैरह जो लाइट जलती है यहाँ पे जलती है। यहाँ आपको दोस्तों क्लॉक वगैरह देखने को नहीं मिलती है एंड लो फ्यूल इंडिकेटर यहाँ देखने को मिलता है आपको, को किल स्विच भी देखने को नहीं मिलता बाइक में। अब मैं इसके इंजन को ऑन करता हूँ और दोस्तों आपको इसकी एग्जॉस्ट साउंड सुनाता हूँ। ये इसका एग्जॉस्ट साउंड था। और इसके डायमेंशंस की बात करें दोस्तों, जो इसकी लेंथ है 2036 mm की है, विड्थ इसकी 739 mm की, हाइट 1113 mm की, सैडल हाइट 799 mm की, व्हील बेस 1270 mm का देखने को मिलता है और ग्राउंड क्लियरेंस 180 mm की। वहीं जो इसका वेट है, कर्ब वेट 118 किलो की बाइक है। और फाइनली बात करते हैं इसके प्राइसिंग की दोस्तों, तो जैसा कि मैंने बताया था ये है 100 Million Edition और ये डिस्क वाला है। एक 100 Million Edition ड्रम में भी आता है, ये डिस्क वाला है। और उत्तराखंड ऋषिकेश में जो इसका एक्स शोरूम प्राइस है seventy five thousand four hundred fifteen, पिचहत्तर हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये ये एक्स शोरूम प्राइस है उत्तराखंड ऋषिकेश में। वहीं जो इसका ऑन रोड प्राइस है ऋषिकेश उत्तराखंड में eighty eight thousand one twenty six, मतलब लगभग अट्ठासी हज़ार के पास है।
आपके स्टेट या आपके सिटी में जो ऑन रोड प्राइस होगा दोस्तों वो अलग होगा, तो आपको अपने नज़दीकी हीरो शोरूम में जाके ही कंफर्म करना पड़ेगा। ये बाइक प्रोवाइड करने के लिए मैं thanks कहना चाहूँगा जय साई हीरो को, जो कि हीरो का शोरूम है ऋषिकेश में तिलक रोड पे। अगर मेरे कोई भी व्यूवर्स ऋषिकेश या उत्तराखंड में कहीं आसपास रहते हैं और हीरो की कोई बाइक या स्कूटी लेना चाहते हैं तो आप शोरूम ज़रूर विजिट कीजिए। और फेस्टिव सीजन चल रहा है, जो भी डिस्काउंट होगा ज़रूर मिलेगा। अगर आप मेरी वीडियो देख के जाते हैं तो ज़रूर बताइएगा कि the biker dude की वीडियो देख के आप आए हैं। और इसके कुछ सिमिलर बाइक्स दोस्तों जो आप कंसिडर कर सकते हैं, तो होंडा की लिवो आती है, हीरो की खुद की स्प्लेंडर आती है, टीवीएस की स्टार सिटी प्लस आती है, टीवीएस रेडियन आती है और होंडा की सी डी एक सौ दस ड्रीम आती है, बजाज की प्लेटिना एक सौ दस आती है। तो ये सब बाइक्स आप कंसिडर कर सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, keep riding and keep smiling.